नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब के ज्ञान चक्षु चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको काली मिर्च के गुण और उससे होने वाले आयुर्वेदिक इलाजों के बारे में बताएंगे। इससे पहले थोड़ा सा परिचय हो जाए दोस्तों। काली मिर्च को विभिन्न नामों से जाना जाता है, जैसे मिर्च, कृष्णा, कोल, कंकोल, कटु, काली मिर्च, गोल मिर्च आदि। काली मिर्च का प्रयोग मसाले के रूप में किया जाता है। काली मिर्च अधिकतर मालाबार प्रांत और कोंकण में उगाई जाती है। काली मिर्च की पहली फसल दोस्तों अगस्त सितंबर में और दूसरी मार्च अप्रैल में उगाई जाती है। काली मिर्च की बेल होती है दोस्तों। काली मिर्च की बेल 20 से 25 फुट लंबी हो जाती है। इसके पत्ते पान के पत्तों की तरह होते हैं, तीन से सात इंच तक लंबे होते हैं। काली मिर्च के फूल सफ़ेद रंग के होते हैं दोस्तों। इसमें गर्मी के मौसम में फूल लगते हैं और बरसात के मौसम में फल बनने शुरू होते हैं। इसके फल गुच्छों में लगते हैं। कच्ची अवस्था में फलों के रंग हरे और पकने के बाद लाल होकर सूखते सूखते काले रंग के हो जाते हैं। काली मिर्च का प्रयोग अधिकतर अनेक प्रकार के रोगों को दूर करने के लिए किया जाता है। काली मिर्च कम दाहक होने के कारण लाल मिर्च की अपेक्षा अधिक उपयोगी होती है। गुण दोस्तों इसके, काली मिर्च तेज व हल्की चरपरी होती है, रस स्वाद में कड़वा होता है। यह भोजन के प्रति रुचि पैदा करने वाली, स्वाद को बढ़ाने वाली, कफ यानी बलगम को समाप्त करने वाली, अग्निदीपक यानी पाचन शक्ति को बढ़ाने वाली तथा वात दोष यानी गैस का नाश करने वाली होती है। ये कीड़े को नष्ट करती है, दर्द और खांसी को दूर करती है, हृदय रोगों के लिए लाभकारी है। विभिन्न रोगों में उपचार दोस्तों इसका, जुएं हों तो सीताफल के दस बारह बीज व पाँच छः काली मिर्च मिलाकर पीस लें। इसे सरसों के तेल में मिलाकर लेप तैयार कर लें। यह लेप रात को सोते समय बालों में जड़ों में लगाएं और सुबह बालों को धोएं। इस तरह के प्रयोग करने से कुछ दिनों में जुएं खत्म हो जाएंगी। सिर का दर्द हो तो दोस्तों तीन चार दाने काली मिर्च के, तीन ग्राम अदरक और सात आठ तुलसी के पत्ते को मिला करके हल्का कूट लें। पानी में उबाल करके चाय बना करके पिएं। इसे चाय इसे चाय की तरह पीने से सर्दी के कारण होने वाली सर दर्द ठीक हो जाता है। सिर दर्द होने पर काली मिर्च तथा धनिए को पानी के साथ पीसकर माथे पर लगाने से सिर दर्द तुरंत दूर होता है। काली मिर्च, लौंग और तुलसी के पत्ते को पानी के साथ पीसकर लेप कर माथे पर लगाने से सिर दर्द में जल्द आराम होता है। काली मिर्च के चूर्ण को भांगरे के रस के साथ पीसकर सूंघने से भी सिर दर्द समाप्त हो जाता है। दोस्तों सिर दर्द से पीड़ित रोगी को काली मिर्च पीसकर सूंघनी चाहिए या सिर पर लेप की तरह लगानी चाहिए। इससे सिर दर्द में आराम मिलता है। नमक और काली मिर्च को एक साथ पीसकर प्याज के रस में घोल कर लेप बना लें और इस लेप को सिर पर लगाएं। इस लेप को कपाल पर लगाने से दर्द जल्दी ठीक हो जाता है। दो चुटकी पिसी हुई काली मिर्च का चूर्ण और खांड को मिलाकर खाने से आधे शीशी का रोग दूर हो जाता है, आधे सिर का दर्द। सिर दर्द से पीड़ित रोगी को काली मिर्च, प्याज और नमक को एक साथ पीस कर लेप बनाकर सिर पर लगाना चाहिए। इसे दर्द में जल्दी आराम मिलता है। काली मिर्च का बारीक पाउडर कपड़े में से छान कर सूंघने से भी छींक आकर सिर दर्द दूर हो जाता है। दोस्तों आधा शीशी माइग्रेन, अध कपारी, आधे सिर का दर्द, एक अनेकों नाम है इसके।
इस माइग्रेन से पीड़ित रोगी को 10 ग्राम काली मिर्च चबा चबा कर खाना चाहिए और ऊपर से 25 ग्राम देसी घी पीना चाहिए। इससे माइग्रेन में जल्दी आराम मिलता है दोस्तों। काली मिर्च एवं चूल्हे की जली हुई मिट्टी को एक साथ बारीक पीस करके सूंघने से आधे सिर का दर्द ठीक होता है। माइग्रेन का रोग, आधी शीशी का रोग जो है, उससे पीड़ित रोगी को 10 काली मिर्च और 10 ग्राम मिश्री चूर्ण को पानी के साथ सुबह शाम सेवन करना चाहिए। इससे आधे सिर का दर्द दूर हो जाता है। माइग्रेन से पीड़ित रोगी को 12 ग्राम काली मिर्च को चबा चबा कर खाए और ऊपर से लगभग 30 ग्राम देसी घी पी ले, इससे भी आधे सर का दर्द ठीक हो जाता है। दोस्तों, पहले मात्रा अगर घी की दस काली मिर्च दस ग्राम थी तो घी पच्चीस ग्राम था। यहाँ मात्रा अगर दो बढ़ा दी गई मिर्च की तो घी की मात्रा बढ़ा दी गई है। दिमाग की कमजोरी या स्मरण शक्ति का कम होना, इसमें यदि दिमाग कमज़ोर है कारण कोई बात जल्दी समझ में ना आती हो तो दिमागी तौर पर अधिक परेशानी हो रही हो, ऐसी स्थिति में काली मिर्च और मिश्री बराबर मात्रा में मिला करके पीस कर प्रतिदिन एक कप दूध के साथ दिन में तीन बार सेवन करनी चाहिए दोस्तों। इसके सेवन से दिमाग की कमजोरी दूर होकर के दिमाग तेज हो जाता है। आठ काली मिर्चों पीस कर दोस्तों लगभग तीस ग्राम मक्खन और चीनी के साथ मिलाकर चाटने से दिमाग की कमजोरी दूर होती है। इसके प्रयोग से स्मरण शक्ति भी बढ़ती है। मानसिक उन्माद यदि पागलपन की स्थिति हो तो बारह काली मिर्च और तीन ग्राम ब्राह्मी की पत्तियों को पीस करके आधे गिलास पानी में मिलाकर छान लें और इसे प्रतिदिन दो बार पिएं। इससे मानसिक पागलपन में बेहद लाभ होगा। मानसिक पागलपन से पीड़ित रोगी को काली मिर्च, सफ़ेद सरसों, छोटी पीपल, हल्दी, दारू हल्दी, हींग, मजीठ, शीर्ष के बीजों का प्रयोग करें। इन सभी औषधियों को बराबर मात्रा में लेकर कूट पीस करके चूर्ण बना लें। इस चूर्ण को बकरी के पेशाब में पीस कर सुंघाने से, आंखों में लगाने से उन्माद व पागलपन दूर होता है। काली मिर्च, सौंठ, पीपल, भुनी हुई हींग, बच और सेंधा नमक, इन सभी को पाँच पाँच ग्राम की मात्रा में ले लें दोस्तों, कूट कर चूर्ण बना लें। इस तैयार चूर्ण को गाय के पेशाब में पीस कर आंखों में लगाने से अंजन और अंजन करने से पागलपन और उन्माद ठीक हो जाता है। लगभग एक ग्राम काली मिर्च और दस ग्राम छोटी चांदड़ी यानी चंद्रभागा को पीस कर आधे आधे ग्राम की मात्रा में सुबह और रात को गुलाब जल के साथ रोगी को देने से तेज पागलपन भी दूर हो जाता है। काली मिर्च के चूर्ण को घी में मिलाकर पीने से गैस के कारण उत्पन्न पागलपन में लाभ होता है। यदि कोई रोगी पागलपन के रोग से पीड़ित हो तो उसके उपचार के लिए 25 ग्राम काली मिर्च और 25 ग्राम धतूरे के बीज को कूट पीस कर मिला के लेना चाहिए और पानी के साथ मिला करके 120 120 मिलीग्राम की गोलियां बना लें। इनमें से एक गोली प्रतिदिन मक्खन के साथ रोगी को दें। इसे सेवन करने से पागलपन ठीक हो जाता है। दोस्तों, ये धतूरा प्रयोग अपने आप ना करें, किसी वैद्य चिकित्सक के, कुशल चिकित्सक के उपस्थिति में ये गोलियां बनाएं। ऐसे अपने आप इसको प्रयोग ना करें। धतूरा एक प्रकार का विष है, इसमें किंचित भी सावधानी बरती जाए तो बहुत हानि करता है। कम दिखाई देने में दोस्तों आंखों की रोशनी यदि कम हो गई हो तो काली मिर्च और घी मिश्री को बराबर मात्रा में मिला लें। दो दो चम्मच प्रतिदिन सुबह शाम से सेवन करें। इसके सेवन से आंखों की रोशनी बढ़ती है। रतौंधी यदि रात को न दिखाई देता हो तो काली मिर्च को दही के साथ पीस कर बारीक पेस्ट की तरह बनाकर इस रोग से पीड़ित की आंखों पर लगाना चाहिए।
इससे रतौंधी में लाभ मिलता है। काली मिर्च को शहद में घिसकर सुबह शाम आंखों में काजल की तरह लगाने से रतौंधी की बीमारी दूर होती है। काली मिर्च, घी और चीनी को एक साथ मिलाकर सेवन करने से रतौंधी दूर होती है। आंखों के अन्य रोगों में भी लाभ मिलता है। गला बैठना या आवाज़ आवाज़ खराब होती है दोस्तों, तो यदि गला बैठ गया हो तो पिसी हुई काली मिर्च और घी को मिलाकर भोजन करते समय पिएं। इसके सेवन से गला साफ होता है और अन्य रोग भी ठीक होते हैं। काली मिर्च दस ग्राम, मुलेठी दस ग्राम और बीस ग्राम मिश्री, इन सभी को पीस कर चूर्ण बना लें। यह चूर्ण चुटकी भर की मात्रा में सुबह शाम शहद के साथ मिलाकर खाएं। इसके सेवन से गला साफ और आवाज़ सुरीली बनती है। मुँह के छाले दोस्तों, किशमिश और काली मिर्च को मिलाकर के चबाकर चूसने से मुँह के छाले दूर होते हैं। इसे दिन में तीन चार बार चूसना चाहिए, मुँह के छाले ठीक हो जाएंगे। पंद्रह ग्राम काली मिर्च और तीस ग्राम किशमिश को मिलाकर चबाने से भी मुँह के छाले और जख्म ठीक हो जाते हैं। मसूड़ों की सूजन, काली मिर्च की काढ़ा बनाकर गरारे करते रहने से मसूड़ों की सूजन दूर होती है दोस्तों। त्वचा रोग में काली मिर्च के चूर्ण को घी में मिलाकर लेप करने से त्वचा रोग भी ठीक होते हैं। इसके लेप से फोड़े फुंसी, दाद, खाज, खुजली, एक्जिमा आदि कराने से भी लाभ होता है। काली मिर्च के चूर्ण को नारियल के तेल में मिलाकर त्वचा के सूखे स्थान पर लगाना चाहिए, इससे त्वचा और रूखापन दूर होता है। पेट में कीड़े हों, चार से छः काली मिर्च के चूर्ण को एक गिलास पानी के एक गिलास मट्ठे के साथ, क्षमा कीजिएगा, चार से काली मिर्च के चूर्ण को एक गिलास मट्ठे के साथ रात को सोते समय पीने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। यकृत, लीवर, जिगर के रोग हों तो एक नींबू को बीच में से काट करके दो टुकड़े कर लें, फिर एक टुकड़े को बिना काटे चार भाग में बांट लें और इसके एक भाग में काली मिर्च का चूर्ण, दूसरे भाग में सौंठ का चूर्ण, तीसरे भाग में मिश्री का चूर्ण और चीनी रात को एक प्लेट में रख करके ढक दें। सुबह उठकर तवे पर गर्म करके चूसने से कुछ दिन में जिगर के रोग ठीक हो जाते हैं। इसके प्रयोग से पाचन शक्ति बहुत मजबूत होती है, भूख भी लगती है। मुहासे हो तो बीस ग्राम काली मिर्च के दानों को गुलाब जल के साथ पीस कर रात को सोने से पहले चेहरे पर लगाएं। सुबह गर्म पानी से चेहरे को साफ कर लें, इससे चेहरे की कील, मुहासे, झुर्रियाँ आदि साफ होकर चेहरे चमकने लगता है। पित्ती उछलना, पित्त निकलना, पित्त उपड़ना आदि स्थिति हो तो इस पर दस ग्राम, क्षमा कीजिएगा, इस पर दस काली मिर्च को पीस करके चूर्ण बना लें और इस चूर्ण को आधा चम्मच घी में मिला करके पी जाएं और शरीर पर मालिश करें, इससे पित्ती उछलना ठीक हो जाता है। भूख न लगती हो दोस्तों तो नींबू की शिकंजी में एक चुटकी भर काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर पीने से भूख भी लगती है और इसका सेवन भोजन करने से आधे घंटे पहले करना चाहिए। हिस्टीरिया में हिस्टीरिया रोग से पीड़ित स्त्री को एक ग्राम काली मिर्च और तीन ग्राम मीठी बच को खट्टी दही में मिलाकर खाली पेट दिन में कम से कम तीन बार लेना चाहिए, इससे हिस्टीरिया रोग दूर होता है। पलकों की फुंसी दोस्तों, आंखों की पलकों पर दर्द करने वाली फुंसी हो जाती है, इस पर काली मिर्च को पानी में पीस कर लेप करना चाहिए। ध्यान दें आंखों में ना जाए, इससे पलकों की फुंसी पक कर फूट जाती है और जल्दी ठीक हो जाती है। इसका लेप बनाकर सूजन वाले स्थान पर लगाने से सूजन भी दूर होती है। पुराने जुकाम में दोस्तों काली मिर्च दो ग्राम को गुड़ और दही के साथ सेवन करें, इससे पीनस का रोग भी ठीक हो जाता है। गठिया आमवात रोग हो तो दोस्तों गठिया के रोगी को काली मिर्च से प्राप्त तेल से मालिश करना चाहिए, इससे गठिया आम वात के रोग में लाभ मिलता है। काली मिर्च के तेल से गठिया जोड़ों पर मालिश करने से दर्द में भी आराम होता है। जी में चलाना, यदि किसी रोगी को जी में चला रहा हो तो दोस्तों काली मिर्च चबाना चाहिए, इससे मिचली में लाभ होता है। तो दोस्तों ये काली मिर्च के थोड़े से गुण बताए, इसके गुण तो बहुत ज़्यादा हैं, मुझे जितनी जानकारी है उतनी आपके सामने प्रस्तुत करती। आशा करते हैं आपको ऑडियो पसंद आएगा। आप अपने मित्रों को ये ऑडियो शेयर करें। धन्यवाद। ओम।